Patliputra university के अंदर में एक ही साल में तीन तीन बार रजिस्ट्रेशन का डेट दिया गया है और इस बार एकदम कट टू फाइनल दिया गया है, जिसके अंदर में कहा गया कि अगर आपका सेशन 21 से 24 है तो हर हालत में 18 से लेकर 20 अप्रैल तक अपना रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, अगर नहीं करवाए हो। जिसके लिए वो आपसे पेमेंट मांग रही है बिहार बोर्ड वालों को चार सौ ग्यारह रुपया और अदर बोर्ड वालों को पाँच सौ इकसठ रुपया। इसमें कहा गया है कि 18 से लेकर 20 तक रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर जाकर अपना आप रजिस्ट्रेशन करवा लो और उसके बाद रजिस्ट्रेशन फी रिसिप्ट को प्राप्त करो, वो आगे काम देगा। और जिनका सब्सिडी पेपर में संशोधन करवाना, सुधार करवाना, तो पहले वो काम करवा लो, तब जाकर रजिस्ट्रेशन करना, क्योंकि रजिस्ट्रेशन के बाद में सब्सिडी पेपर या फिर आपकी ऑनर्स पेपर, इसमें कोई बदलाव नहीं होगी, जिसके बारे में यहाँ पर पूरी तरीके से बताया गया है। ऐसे में मुझे ये पता चलता है कि patliputra university अब इसलिए काम करवा रही है क्योंकि अब उनको exam From फिलअप करवाना है और बच्चे की माता देखते हुए, exam From को देखते हुए इन लोगों को जल्दी से जल्दी चाहते हैं काम खत्म करना। तो अगर आपकी 20 तक रजिस्ट्रेशन हो जाएगी तो हो सकता है 4 से 5 दिन के अंदर में आपकी exam From भी फिलअप होना स्टार्ट हो जाएगा। Exam From फिलअप होना स्टार्ट होते होते मुझे तो पूरी पूरी लग रही है कि मई के लास्ट या जून के फर्स्ट वीक में आप लोग के पार्ट वन का exam हो सकता है। तो इसी के लिए जितने स्टूडेंट्स हो तैयार हो जाए exam देने के लिए, और अभी से ही गेस पेपर और जितने भी इंपॉर्टेंट है वो पढ़कर पढ़ना स्टार्ट कर दो नोट्स। और कमेंट कर मुझे ये बताओ कि अगर आपको patliputra university में एंट्रेंस कोई भी तैयारी वारी करनी है अगर आपको exam की, तो सबसे बेस्ट गेस पेपर कौन सा होगा। ये वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में बता दो, मैं आपको उसके लिए वीडियो बना दूंगा। Thank you so much, मिलता हूँ इसी तरह से, और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।